Hello friends, welcome back to our YouTube channel Let's Crack Pharmacy. Myself Kanhaiya. We are going to discuss the topic United State Pharmacopoeia. Friends, इसके पहले हमने दो लेक्चर कवर कर लिए थे जिसमें हमने फार्मास्यूटिकल inorganic chemistry का इंट्रोडक्शन, फार्माकोपिया क्या होती है, इंडियन फार्माकोपिया के एडिशंस कब आए, उसकी हिस्ट्री क्या है, उसे कौन पब्लिश करता है, ये सारा कुछ हम प्रीवियस वीडियो में डिटेल में कवर कर चुके हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने प्रीवियस वीडियो में देखा कि इंडियन फार्माकोपिया आईपी है जो क्या होती है, इसे कौन पब्लिश करता है, इसकी हिस्ट्री क्या है, इसके एडिशंस कब आए, ये सारा कुछ हम डिटेल में देख चुके हैं। उसी प्रकार आज हम देखेंगे कि यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया क्या होती है, इसे कौन पब्लिश करता है, इसकी हिस्ट्री क्या है और इसके एडिशंस कब आए, कैसे आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The United State Pharmacopoeia USP is the official pharmacopoeia of the United State, published duly with the national formulary as the USP NF। इसका मतलब ये है कि United State Pharmacopoeia USP is the official pharmacopoeia of United. इसका मतलब ये है कि जो USP है, यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया है, ये एक ऑफिशियल बुक्स है यूनाइटेड स्टेट की। जैसा कि आपने देखा था कि जो इंडियन फार्माकोपिया थी वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑफिशियल बुक्स थी, उसी प्रकार जो USP है वो यूनाइटेड स्टेट की ऑफिशियल बुक्स है, जो कि पब्लिश की जाती है नेशनल फॉर्मूलरी NF के साथ। नेशनल फॉर्मूलरी क्या होता है? नेशनल यहाँ लिखा है USP NF। National formulary भी एक प्रकार की बुक्स है जिसमें जितने भी एक्सिपिएंट्स होते हैं, फूड इंग्रेडिएंट होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, इन सारे स्टैंडर्ड प्रेजेंट होते हैं इसमें। जो USP है वो है यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया प्लस में NF। NF का मतलब है कि इसमें जितने भी एक्सिपिएंट्स होते हैं उनके स्टैंडर्ड प्रेजेंट होते हैं, तो NF भी नेशनल फॉर्मूलरी इसका मतलब है, तो ये भी एक प्रकार की बुक्स ही है। जैसे आप समझिए कोई भी ड्रग्स है वो अकेले नहीं बन सकती। जैसे आप पैरासीटामोल टैबलेट को ही ले लीजिए कि जो PCM की टैबलेट है अकेले तो बन नहीं सकती कि उसमें पैरासीटामोल मिला दिया और टैबलेट बन गई, ऐसा तो हो नहीं सकता। उसमें कुछ एक्सिपिएंट्स को भी मिलाना पड़ेगा, जैसे कलरिंग एजेंट हो गया, फ्लेवरिंग एजेंट हो गया, स्वीटिंग एजेंट हो गया, कुछ है ना, ये सब आप मिलाएंगे उसकी क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए, तब जाके अपनी PCM की टैबलेट बन पाएगी। तो जो पैरासीटामोल है वो तो हो गई कोड्रग्स एंड जो उसमें एक्सिपिएंट्स यूज किए गए वो क्या है, एक्स्ट्रा एक्सिपिएंट्स यूज किए गए। तो यूएसपी है जो यूएसपी में होते हैं सभी कोड्रग्स के स्टैंडर्ड प्रेजेंट्स एंड जो एनएफ इसके साथ इंक्लूड किया गया, मिलाया गया एनएफ नेशनल फॉर्मुलरी, इस बुक्स में जितने भी एक्सिपिएंट्स होते हैं उन सब के स्टैंडर्ड प्रेजेंट होते हैं। तो यूएसपी एनएफ का मतलब ये है कि जितने भी कोड्रग्स हैं और जितने भी एक्सिपिएंट्स हैं सभी के स्टैंडर्ड प्रेजेंट होते हैं यूएसपी एनएफ में, इसका मतलब ये है। तो जो यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia है वो नेशनल फॉर्मुलरी के साथ पब्लिश्ड की जाती है। United State Pharmacopoeia USP NF is published by United State Pharmacopoeial Convention. जैसा कि आपने देखा था कि जो इंडियन फार्माकोपिया थी वो आईपीसी इंडियन फार्माकोपिया कमीशन के द्वारा पब्लिश की जाती थी, उसी प्रकार जो यूनाइटेड स्टेट की फार्माकोपिया है वो यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपियल कन्वेंशन के द्वारा पब्लिश की जाती है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है USP is published in both English and Latin language. जो यूनाइटेड स्टेट की फार्माकोपिया है इसे इंग्लिश एंड लैटिन दोनों लैंग्वेज में पब्लिश किया गया। इसके बाद USP also sets recognized standard for food ingredients also and dietary supplement. इसका मतलब ये है कि जो यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia है इसमें सभी प्रकार के जो फूड इंग्रेडिएंट्स होते हैं, डाइटरी सप्लीमेंट होते हैं, उनके भी स्टैंडर्ड सेट किए गए। जो फूड इंग्रेडिएंट्स होते हैं, एक इसका पार्ट है फूड केमिकल कोडेक्स, जो एक बुक्स होती है जिसमें सभी प्रकार के केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं कि हमें फूड के साथ कौन सा केमिकल मिलाना है, कौन सा केमिकल नहीं मिलाना है, ये सब कुछ प्रेजेंट होता है फूड केमिकल कोडेक्स, जिसे शॉर्ट में बोलते हैं FCC, जिसे शॉर्ट में क्या बोलते हैं FCC, याद रखिएगा आप इसे। तो जो यूएसपी होती है इसमें सभी प्रकार के फूड इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उनके स्टैंडर्ड भी सेट किए गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है drug subjects to USP standard include both human and animal over the counter drug. इसका मतलब यह है कि जो यूएसपी है उसमें सभी प्रकार के, मतलब जितने भी ह्यूमंस हैं, ह्यूमंस पे ड्रग्स अप्लाई की जाती है एंड जो एनिमल्स पे ड्रग्स अप्लाई की जाती है, सभी ड्रग्स के स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं। और over the counter drug, over the counter drug का मतलब है कि मतलब ऐसी ड्रग्स जिसे जो बगैर प्रिस्क्रिप्शन के आप मेडिकल स्टोर पर लेने जाते हैं उसे बोलते हैं over the counter drug.
नेक्स्ट पॉइंट है the USP is a compendia of standards USP for use for check the quality and purity of food ingredients like as flavouring agent, colouring agent, preservatives and some nutrients. इसका मतलब ये है कि जो USP is a compendia, compendia का मतलब ये है कि जब United State Pharmacopoeia plus NF national formulary, जब यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia और NF एक साथ मिल जाते हैं तो उन दोनों के कॉम्बिनेशन को बोलते हैं कंपेंडिया। इसे आप याद रखिएगा। तो क्या लिखा है कि जो USP और NF है इसमें सभी प्रकार के जो फूड इंग्रेडिएंट्स होते हैं और like as flavouring agent, colouring agent, preservatives and some nutrients, जितने भी एक्सिपिएंट्स होते हैं, जैसे अपन ड्रग्स की क्वांटिटी बढ़ाने के लिए जो उसमें यूज की जाते हैं, उन सभी एक्सिपिएंट्स के स्टैंडर्ड यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia में प्रेजेंट्स होते हैं। उनकी क्वालिटी एंड प्यूरिटी चेक करने के लिए जो स्टैंडर्ड बनाए गए हैं वो सब USP में प्रेजेंट्स होते हैं। The United State Pharmacopoeia is the most widely used compare to other country. इसका मतलब ये है कि जो यूनाइटेड स्टेट की फार्माकोपिया है ये अदर कंट्री की तुलना में सबसे ज़्यादा यूज की जाती है। जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यहाँ लिखा है पैरासीटामोल USP, मतलब जो टैबलेट है वो यूनाइटेड स्टेट की फार्माकोपिया से जो इसके स्टैंडर्ड टैबलेट के स्टैंडर्ड हैं वो लिए गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो टैबलेट बनाया गया है तो उसकी रिक्वायरमेंट जो भी उसका मतलब स्टैंडर्ड होता है पैरासीटामोल का, वो USP के द्वारा लिया गया है। और आप इस सिरप पर भी देख सकते हैं, इस पर भी USP लिखा है, मतलब इसका स्टैंडर्ड भी यूनाइटेड स्टेट की फार्माकोपिया से लिया गया है। ये लगभग 130 कंट्री में यूज की जाने वाली फार्माकोपिया है, तो ये लगभग सबसे ज़्यादा यूज की जाती है, इसे आप याद रखिएगा। अब थोड़ा हिस्ट्री के बारे में जान लेते हैं कि जो यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia है इसकी हिस्ट्री क्या है, कैसे पब्लिश हुई है, तो इसे जानते हैं। देखिए यहाँ लिखा है when 1 January 1820, 11 member of a medical committee met in the Senate chamber of US Capitol building to establish a pharmacopoeia for the United States. इसका मतलब ये है कि 1820 में, 1820 में मेडिकल कमेटी के 11 मेंबर इकट्ठे हुए और उन्होंने डिसीजन लिया कि यूनाइटेड स्टेट Pharmacopeia को पब्लिश किया जाना चाहिए। तो उन्होंने एक साल के बाद क्या किया कि यूनाइटेड स्टेट की फार्माकोपिया को 15 दिसंबर 1820 में पब्लिश कर दिया गया। उसमें 270 ड्रग्स एंड 272 पेजेस थे। तो इसे आप याद रखिएगा कि जो यूनाइटेड स्टेट Pharmacopeia है इसका फर्स्ट एडिशन कब पब्लिश हुआ, तो इसका फर्स्ट एडिशन 15 दिसंबर 1820 को पब्लिश हुआ। इसे आप याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Next, the first national formulary of US was published in 1888 by American Pharmaceutical Association. इसका मतलब ये है कि जो फर्स्ट नेशनल फॉर्मुलरी NF, जो हमने पहले बताया था आपको कि नेशनल फॉर्मुलरी क्या होती है, वो नेशनल फॉर्मुलरी 1888 में अमेरिकन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन, जिसे शॉर्ट में बोलते हैं APA के द्वारा पब्लिश की जाती थी। फर्स्ट कब पब्लिश की गई थी? 1888 में APA के द्वारा पब्लिश की गई थी नेशनल फॉर्मुलरी। इसके बाद क्या हुआ कि जो USPC है, जो फार्माकोपिया को, यूनाइटेड स्टेट की फार्माकोपिया को पब्लिश करता है, उसने क्या किया कि 1975 में USPC ने नेशनल फॉर्मुलरी को खरीद लिया। उसने नेशनल फॉर्मुलरी को खरीद लिया। तो उसके बाद क्या हुआ कि 1976 में USPC released USP plus national formulary with the title of USP NF। इसका मतलब ये है कि जैसे उसने खरीद लिया APA से, तो उसके बाद USPC ने United State Pharmacopoeia plus national formulary को एक साथ पब्लिश किया। तो इस डेट को आप याद रखिएगा कि जो यूनाइटेड स्टेट Pharmacopeia यानी कि USP plus NF एक साथ कब से पब्लिश होना शुरू हुए? 1976 के बाद से। ठीक है।
इसमें आपको कौन कौन से पॉइंट्स याद रखना है कि जो यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया का फर्स्ट एडिशन है वो कब पब्लिश्ड हुआ, जो नेशनल फॉर्मुलरी है ये फर्स्ट टाइम कब पब्लिश्ड हुआ था, वो कौन किसने पब्लिश किया था, तो इसे APA ने पब्लिश किया था, अमेरिकन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन ने। इसके बाद 1975 में क्या हुआ कि USPC ने जो नेशनल फॉर्मुलरी है उसे APA से खरीद लिया। तो उसने क्या किया कि फिर जो नेशनल फॉर्मुलरी है उसने उसे अपने साथ पब्लिश करना स्टार्ट कर दिया। आप चलिए जान लेते हैं थोड़ा इनकी एडिशंस के बारे में कि इसके एडिशंस कब आए। देखिए जो फर्स्ट एडिशन है USP का वो कब पब्लिश हुआ, 15 दिसंबर 1820 में। इसे आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा भी गया है कि जो USP का फर्स्ट एडिशन है वो 1820 को पब्लिश हुआ, 15 दिसंबर 1820 को। And other each editions at 10 year interval up to 1942। इसका मतलब ये है कि जो 1820 से 1942 के बीच में जितने भी एडिशंस आए, 1820 से, इस बात को आप ध्यान से सुनिएगा कि 1820 से 1942 के बीच में जितने भी एडिशंस USP के पब्लिश्ड हुए वो 10 ईयर के इंटरवल पर पब्लिश्ड हुए, मतलब उनके बीच में जो गैप था वो 10 साल का था। जैसे फर्स्ट एडिशन पब्लिश हुआ 1820 को, तो सेकंड कब पब्लिश हुआ होगा इसका 1830 को, थर्ड 40, फोर्थ 50, ऐसे। इसके बाद क्या हुआ कि 1942 से 2000 it was published at on 5 year interval, मतलब 1942 से 2000 के बीच में जितने भी एडिशंस इसके पब्लिश्ड हुए वो 5 ईयर के इंटरवल पर पब्लिश्ड हुए, 5 ईयर के इंटरवल पर पब्लिश्ड हुए। इसके बाद from 2002 it was published annually. इसके बाद मतलब 2002 से क्या हुआ कि मतलब जो USPC ने इसे एनुअली पब्लिश करना स्टार्ट कर दिया, मतलब हर साल पब्लिश्ड होता है। अब देखिए आप, मतलब जो यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया के जो एडिशंस हैं वो हर साल पब्लिश्ड किए जाते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि 2018 में इसका एडिशंस था वो USP 41 और NF 36। मतलब इसका मतलब ये है कि USP का एडिशंस था वो तो 41 एडिशन, जो NF था उसका था 36 एडिशन। और 2019 में क्या हुआ, तो आप उसी प्रकार देख सकते हैं कि USP का होगा 42 और NF का होगा 37। उसी प्रकार 2020 में आप देख सकते हैं कि USP का होगा 43 और NF का होगा 38। उसी प्रकार 21 में आप देख सकते हैं USP का होगा 44 और जो NF है, नेशनल फॉर्मूलरी है, उसका होगा 39। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद इसका जब अभी तो नहीं आया, जब इसका एडिशन आएगा तो USP 45 हो जाएगा, NS हो जाएगा 40। तो आप इस बात को याद रखिएगा। तो जो USP है, यूनाइटेड स्टेट की फार्माकोपिया, इसका टाइटल क्या है, USP NF, मतलब USP plus में NF, United State Pharmacopoeia plus national formulary, दोनों के साथ ऐसे पब्लिश किया जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और साथ ही हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी आप फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और इस जो आज का पढ़ाया है पूरा, इसका नोट्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। Thanks for watching this video.